है।
लेकिन मारने वाले को, हिंसा के मार्ग पे जाने वाले को आप हिंदुत्व का हिंदुत्व का फॉलोअर कहकर हिंदुत्व की इतनी आप परिभाषा सिकुड़ा क्यों देते हैं प्रमोद कृष्णम जी?
हम हिंदू हैं, लेकिन हम हम हिंसा हिंसा की बात नहीं करते, हम हिंसा की बात नहीं करते।
और आप कह रहे हैं कि ये गलत दिशा में ले जा रही है पूरी डिबेट या पूरी पूरी ये जो कंफ्यूजन है, पूरी ये जो कंट्रोवर्सी है, तो मैं पूछना चाहती हूं कि कौन ले जा रहा है गलत दिशा में?
नहीं, हम नहीं।
शशि थरूर जो कहते हैं हिंदुइज्म या Hindutva is equal to गुंडागर्दी, हुलिगनिज्म, या सलमान खुर्शीद जो कहते हैं Hindutva is like Boko Haram, ISIS terrorism.
आ, ना,
ये बताइए गलत गलत दिशा में कौन ले जा रहा है, कांग्रेस के नेता या BJP के नेता?
नाविका जी, ना, नाविका ना, ना, नाविका जी, जहां तक मैं समझता हूं, आप तो खुद भारतीय संस्कृति और सभ्यता में रची बसी एक भारत की आदर्श नारी हैं। आप तो बहुत विद्वान एंकर हैं। मैं मैं आपसे ही पूछना चाहता हूं, क्या इस देश के अंदर जो कांग्रेस के नेता हैं, जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, वो सब हिंदू नहीं है क्या? क्या दिग्विजय सिंह हिंदू नहीं है? क्या शशि थरूर हिंदू नहीं है? क्या वो उनके वो रिचुअल्स वो, वो और रिचुअल्स और फीलिंग हिंदू की हिंदुओं की नहीं है? क्या ये जो राजस्थान के अंदर और महाराष्ट्र के अंदर और छत्तीसगढ़ के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, हरियाणा के अंदर, ये सब जो कांग्रेस के नेता हैं जो BJP में नहीं है, क्या वो हिंदू नहीं है? और अगर ऐसा है तो सुधांशु जी इसका जवाब दें। आप कहना क्या चाहते हैं? ये जो बहस हो रही है उसका आधार क्या है? आप ये दिखाना चाहते हैं कि we are only party who stands with Hindu, बाकी सारी हिंदू विरोधी पार्टी हैं। क्या इस देश के अंदर जो BJP का विपक्ष है, क्या वो हिंदू नहीं है? क्या अखिलेश यादव हिंदू नहीं है? क्या मायावती जी हिंदू नहीं है? क्या तेजस्वी यादव हिंदू नहीं है? क्या लालू यादव हिंदू नहीं है? क्या नीतीश कुमार हिंदू नहीं है? तो मैं ये कहना चाहता हूं सुधांशु जी से, सवाल है नाविका जी आपके माध्यम से, कि वो पहले तो अपना मन स्पष्ट करें, अपनी नीयत स्पष्ट करें कि क्या वो धर्म का इस्तेमाल राजनीति में करके जो सत्ता हासिल की आपने, क्या उस धर्म का इस्तेमाल करना बंद करेंगे या अभी और धर्म का इस्तेमाल करके निरंतर सत्ता में बने रहने का प्रयास करेंगे?
सुधांशु त्रिवेदी जी, सवाल पूछा है प्रमोद कृष्णम जी ने, जवाब दीजिए।
मैं
आ, देखिए नाविका जी, इन्होंने प्रश्न पूछा है हिंदू बोको हराम, हिंदू तालिबान, हिंदुत्व की व्याख्या, सनराइजिंग अयोध्या के ऊपर किताब लिखना, जिन्ना की बात, ये सब तो करेंगे विपक्ष के नेता और राजनीति में इस्तेमाल हम कर रहे हैं। भारत की जनता इतनी भोली नहीं है मान्यवर। दूसरी बात आपने कही, बहुत आपने अच्छी बात कही, जब महात्मा गांधी की मृत्यु हो रही थी, उनकी हत्या की गई, उनके मुंह से अंतिम शब्द क्या निकला? हे राम। कहा जाता है, ऐसी मान्यता है कि जब व्यक्ति का शरीर निष्प्राण हो रहा होता है तो शरीर से आत्मा निकलती है। वो आत्मा थी राम।
और जिस दिन आपने सर्वोच्च न्यायालय में हलफनामा दे के कहा कि राम काल्पनिक थे, महात्मा गांधी की आत्मा की हत्या कर दी, शरीर का हत्यारा नाथूराम गोडसे था तो आत्मा का हत्यारा वह यूपीए की सरकार थी जिसने वो हलफनामा दिया। और कोई भी व्यक्ति समझ सकता शरीर के हत्यारे से ज़्यादा बड़ा अपराध होता है आत्मा के हत्यारे का। और हिंदू और हिंदुत्व में देखिए क्या है नाविका जी, आपको याद हो तीन चार साल पहले राहुल गांधी जी का एक बयान आया था कि मैं अब आरएसएस को समझने के लिए वेद, गीता और उपनिषद इत्यादि पढ़ूंगा। इससे एक बात तो सिद्ध हो जाती है कि उन्होंने इससे पहले कभी वेद, पुराण, उपनिषद, गीता नहीं पढ़े थे, यानी पैंतालीस छियालीस साल की उम्र तक उन्होंने पढ़ा ही नहीं था। तो मानी हुई बात है, संस्कृत में लिखे हुए वाक्य, संस्कृत का शब्द, संधि विच्छेद, समास, विग्रह, यह उनकी समझ में नहीं आएगा, यह स्वाभाविक रूप से समझा जा सकता है। और अब मैं बताता हूं दोनों में अंतर क्या है। मान्यवर, हिंद धर्म का अर्थ होता धारणार्थ इति धर्म, ध्र धातु से बना है जिससे धरती भी बनी है। हर चीज को जो धारण करता वो धर्म है। तो संपूर्ण जगत की शाश्वत सत्ता धर्म है, परंतु जब धर्म के ऊपर संकट आता है तो वही सत्ता एक रूप धारण करती है। किसके लिए? असुरों का संहार करने के लिए मान्यवर। तो वो भगवान राम बन के प्रकट, परशुराम बन के प्रकट होती है फरसा लेकर। फिर भगवान राम बन के प्रकट होती है संकल्प के साथ, निश्चरहीन करू मही भुज उठाए प्रणकीन। अब आपके हिसाब से तो वो हिंसा है। फिर वो भगवान कृष्ण बन के कड़ी होती है जो कहती है परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवाम युगे युगे। तो दुष्ट शक्तियों के विनाश करने के लिए, जैसे हमारे आपके शरीर में प्रतिदिन करोड़ों बैक्टीरिया मारे जाते हैं, कारण क्या है कि वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं धर्म वो है जो शाश्वत धारण किए हुए है, हिंदुत्व वो है, हिंदू वो है जो शाश्वत वेदों ने कहा, हिंदुत्व वो है जो भगवान परशुराम ने किया, भगवान राम ने किया, भगवान कृष्ण ने किया। छत्रपति शिवाजी महाराज अपनी कुल देवी भवानी जी को पूछते थे, वो हिंदू धर्म है, और वही भवानी तलवार लेकर जब बाहर निकलते थे और उनके लिए कविराज भूषण करते कहते थे, राखी हिंदुआनी हिंदुआन का तिलक राख्यो, स्मृति पुराण राखी वेद धुन सुनी मैं, और शाही के सपूत शिवराज शमशीर तेरी दिल्ली दल दाब के दीवाल राख्यो दूनी में। वो शमशीर से दिल्ली दल को दबा के रखते थे, वो हिंदुत्व था, इसलिए उस साम्राज्य का नाम हिंदवी साम्राज्य और हिंदू पद पातशाही था। अब इतना कहां इतिहास पढ़े होंगे, इतना कहां संस्कृत पढ़े होंगे, इतना कहां हिंदी पढ़े होंगे आपके नेता। आप आचार्य हैं, थोड़ा बहुत उनको समझाइए कि वो उनको शायद समझ में आए। और गौरव वल्लभ जैसे पढ़े लिखे लोग भी उसके प्रभाव में दाएं बाएं हो जाते हैं, तो मुझे लगता है ज्यादा बेहतर व्याख्या होगी। और जहां तक राजनीति में इस्तेमाल की बात है, कृपया सम्मानपूर्वक श्रद्धापूर्वक हिंदुत्व को लांछित और अपमानित करने का यह प्रयास बंद कर दीजिए। सत्ता में रहेंगे तो हिंदुत्व के विरुद्ध ग्लानि पैदा करेंगे और विपक्ष में रहेंगे तो घृणा पैदा करेंगे, और वह घृणा भी मनसा वाचा कर्मणा पैदा करेंगे। यह घोर निंदनीय है।
आचार्य जी, आचार्य जी, सवाल सिर्फ।